दिवाली के दिन जब सब लोग दीपोत्सव का त्योहार मना रहे थे, तब चोरों ने ताजबाग रोड स्थित एक कपड़े की दुकान में चोरी कर ली। चोर नकद ढाई लाख रुपए व सलवार सूट समेत कुल चार लाख रुपए का माल चुरा ले गए। चोरों की यह हरकत सीसीटीवी में कैद हो गई। सीसीटीवी में चोर अपने मुंह पर नकाब बांधे दिखाई दिए। पुलिस अब सीसीटीवी के आधार पर चोरों का पता लगाने में जुटी हुई है। छोटा ताजबाग के सुर्वे लेआउट निवासी विवेक बनोदे की चांदनी बार के पास जवा रोड पर टेक्सटाइल नामक कपड़ों की दुकान है। दिवाली के दिन बारह नवंबर को वे दुकान में पूजा पाठ के बाद ताला लगाकर घर चले गए। सोमवार की सुबह दुकान में चोरी होने की बात पता चली तो उन्होंने सक्करदरा पुलिस को इसकी सूचना दी। विवेक बनोदे के अनुसार दुकान के कैश काउंटर में नकद करीब दो दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए थे। ये राशि शुक्रवार से ही काउंटर में पड़ी थी। बैंक बंद होने के कारण वह ये रकम जमा नहीं करा पाए थे। अज्ञात चोर दुकान में घुसने के बाद नकद और छह पीस सलवार सूट व अन्य सामान चुरा कर ले गए। विवेक की शिकायत पर सक्करदरा पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज किया है।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए power of one news को फॉलो कीजिए।